Hi friends, welcome back to your channel useful tips and tricks for home. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे weekly meal planning के कुछ प्रिपरेशन के टिप्स एंड ट्रिक्स, जिससे मुझे पूरे वीक किचन में काम करना बहुत ही आसान हो जाता है और काफ़ी टाइम और एनर्जी भी सेव हो जाती है। और आज के ये सभी टिप्स मैं शेयर कर रही हूँ मेरे आज तक के एक्सपीरियंस से। I hope कि ये आपके लिए भी ज़रूर यूज़फुल होंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
किसी भी काम को अगर प्रॉपर प्लानिंग के साथ किया जाए तो वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होने के साथ साथ आसान भी हो जाता है। इसलिए हमेशा weekly meal plan करने से पहले उसे आप नोट डाउन ज़रूर करके रखें, ताकि सुबह उठने पर आज नाश्ता क्या बनाएं, खाने में क्या बनाएं, ये हमें सोचना ना पड़े और इससे हमारा काफ़ी टाइम भी सेव हो जाता है। और इसके लिए आप जो रेडीमेड्स वीकली प्लानर्स के बुक्स मिलते हैं, पेजेस मिलते हैं, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। आपकी फैमिली के लिए एक हेल्दी weekly meal plan करते वक्त डेली उसमें हरी सब्जियां, दालें, डेयरी प्रोडक्ट्स, प्रोटीन फ्रूट्स वगैरह इंक्लूड ज़रूर करें। वीकली मेनू डिसाइड होने के बाद सबसे पहले चेक करें आपका फ्रिज। फ्रिज में कौन सी सब्जियां बची हुई है, कौन सी रिक्वायर्ड है, उसके अकॉर्डिंग आप सब्जियों की लिस्ट बनाएं। अगर ज़्यादा सब्ज़ी फ्रिज में ऐसे ही पड़ी रहेगी तो वो ख़राब ही भी हो जाएगी और इसके साथ साथ पैसे और टाइम भी हमारा काफ़ी वेस्ट हो जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग आप वेजिटेबल्स और ग्रॉसरी की भी लिस्ट बनाएं, जो वीकली आपको रिक्वायर्ड है उसके अकॉर्डिंग ग्रॉसरी की भी आप लिस्ट कर लें, ताकि वेजिटेबल्स और ग्रॉसरी एक साथ ही आप मार्केट से परचेज़ कर सकें। मार्केट से जब भी सब्जियां घर पर आती है तो सबसे पहला काम हमें करना है इसे अच्छी तरीके से क्लीन और डिसइनफेक्ट रखना है। इसीलिए सभी सब्जियों को आप अच्छी तरीके से धो लें। सभी सब्जियां अच्छी तरीके से धोने के बाद इन्हें अच्छी तरीके से सुखा ले, ड्राई कर ले पूरी तरीके से, और फिर इन सभी सब्जियों को आप अच्छी तरीके से क्लीन करके रखें, ताकि वीक में जब भी आप इन सब्जियों को बनाएंगे तो आपका काफ़ी सारा टाइम भी बच जाएगा। फिर इन सब्जियों को आप कांच के किसी एयर टाइट कंटेनर में या फिर कपड़े के इस तरीके के कॉटन के जो बैग मिलते हैं उन बैग्स में आप अच्छी तरीके से पेपर में रैप करके भी रख सकते हो। इससे सब्जियां काफ़ी लंबे टाइम तक फ्रेश भी बनी रहती है। ऑलमोस्ट सभी सब्जियों में जाने वाला लहसुन आप एक ही दिन में काफ़ी क्वांटिटी में पील करके कांच के किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हो। वैसे जब भी टीवी पे मूवी आता है, मेरी कोई फेवरेट सीरियल शुरू हो जाती है, तब मैं लहसुन पील करना शुरू कर देती हूँ। तो टीवी देखते देखते मेरा काफ़ी क्वांटिटी में लहसुन भी छील कर हो जाता है और उसमें मुझे फैमिली मेम्बर्स भी काफ़ी हेल्प करते हैं। तो कुछ इस तरीके से कांच के एयर टाइट कंटेनर में इस लहसुन को पील करके रख देती हूँ, जो मुझे पूरे वीक काम आ जाता है।
कई सारी सब्जियों में डलने वाला अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप एक ही बार बना के रख सकते हो। इसके लिए आप अदरक को अच्छी तरीके से धो ले, अच्छी तरीके से सुखा ले, इसके छोटे छोटे पीस आप कट करके ले ले। लहसुन को भी आप पील करके रखें। सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ले लहसुन की और उसके कम क्वांटिटी में ले अदरक और इसे अच्छी तरीके से पीस करके पेस्ट बनाएँ। अब इस तैयार पेस्ट में आप थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालकर अब इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रखें। ये 10 से 15 दिन तक बहुत ही अच्छी तरीके से फ्रिज में फ्रेश बने रहती है। अदरक लहसुन का पेस्ट प्रॉपर तरीके से बनाने का और उसे स्टोर करने का तरीका मैंने ऑलरेडी चैनल पर शेयर किया हुआ है, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। आपके फ्रिज में एक थ्री पार्टीशन वाला एक डब्बा ऐसा ज़रूर रखें जिसमें आप हरी मिर्च, करी लीव्स या फिर धनिया क्लीन करके रखें, जिससे कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त जस्ट एक डब्बा निकाल के सारी चीज़ें आपको एक ही टाइम मिल जाती है। इससे आपको फ्रिज बार बार ओपन नहीं करना पड़ता और आपका काफ़ी टाइम भी सेव हो जाता है। इसे मैंने ऑनलाइन ही ऑर्डर किया था, जिसकी परचेस लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ साथ अगर आपको कभी चाय बनानी हो, किसी रेसिपी में अगर आपको अदरक वगैरह डालना हो तो अदरक आप कुछ इस तरीके से हैंडी सेपरेट भी रख सकते हो, जिसे निकालना भी उतना ही आसान हो जाए। weekly meal planning में हम काफ़ी सारे डेयरी प्रोडक्ट को भी यूज़ करते हैं, जैसे कि पनीर। तो इस पनीर को आप एक ही बार में घर पर बना के पूरे वीक यूज़ कर सकते हो, जैसे कि पनीर भुर्जी, पनीर की सब्ज़ी, पराठा वगैरह काफ़ी सारे रेसिपीज़ में पनीर यूज़ किया जाता है। इसलिए वीक में एक बार मैं फ्रेशली इस पनीर को बना के रख देती हूँ, जो मुझे पूरे वीक काफ़ी काम आ जाता है। घर पर ही बिल्कुल मार्केट स्टाइल पनीर आप बना सकते हो और उसे पूरे वीक यूज़ भी कर सकते हो। पनीर यूज़ होने के बाद बचा हुआ पनीर आप रखें पानी में और इस कंटेनर को आप रखें फ्रिज में। डेली इस पनीर का पानी चेंज करते रहे ताकि ये पनीर ऐसा ही फ्रेश बना रहे। इन सभी कामों के साथ साथ कुछ छोटे मोटे ऐसे काम होते हैं, उसे भी मैं हाथों हाथ कर लेती हूँ, जैसे कि इस मसाले के डब्बे को रिफ़िल करना, चाय पत्ती या फिर चीनी के डब्बे को रिफ़िल करना, अचार सेपरेट किसी छोटे से जार में निकालना, घी को भी रिफ़िल करना, डेली सैलड में यूज़ होने वाले या फिर कई सारे रेसिपीज़ में यूज़ होने वाले छोले या फिर मूंग वगैरह ऐसे होल ग्रेन्स को भिगो कर रखना, जिससे हम डेली सैलड में या फिर किसी भी रेसिपी में आसानी से यूज़ कर सकें। ब्रेकफास्ट के लिए आप पहले से ही सूजी, सेवैया, मूंगफली को रोस्ट करके रख सकते हो। इसके साथ साथ आप जो इंस्टेंट प्रीमिक्स होते हैं उसे भी बनाकर रख सकते हो, जिससे आपका ब्रेकफास्ट विद इन फाइव मिनट्स में बनकर रेडी हो जाता है। उपमा प्रीमिक्स, इडली प्रीमिक्स का वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पर शेयर किया हुआ है, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप चाहे तो उसे भी ज़रूर चेक कर सकते हो।
किचन के कामों को प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करने के लिए जैसे हमें प्रिपरेशन और प्लानिंग की ज़रूरत होती है, वैसे ही इन्हें एफर्टलेसली कंप्लीट करने के लिए स्मार्ट टूल्स की भी उतनी ही ज़रूरत होती है। जैसे कि किचन के काफ़ी सारे टूल्स जो हमें काम करने में काफ़ी मदद करते हैं। तो इन प्रॉपर प्लानिंग और प्रिपरेशन के साथ साथ आप स्मार्ट किचन टूल्स का भी यूज़ कर सकते हो, जिससे आपके पूरे वीक का काम बहुत ही आसानी से हो जाए।
सो फ्रेंड्स, आई होप कि ये आज का वीडियो आपके लिए ज़रूर यूज़फुल रहा होगा और मेरी आज की ये मेहनत आप तक ज़रूर पहुंची होगी। तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करना ना भूलिए।